Hi friends, welcome to Bright Education YouTube channel. देखिए ये, ये जो वीडियो है ये पार्ट टू रहेगा और number series की। ये number series चल रहा है, Reasoning का एक पार्ट होता है number series। इसमें आपको बहुत कुछ पढ़ना है, अल्फ़ाबेट सीरीज़ पढ़ना है, एनोलॉजी पढ़ना है, वेन डायग्राम पढ़ना है, डाइस पढ़ना है, तो बहुत सारे इसमें पार्ट होते हैं। इसके अंदर एक पार्ट मैं करा रहा था, अ, number series का। Number series के अंदर पार्ट वन था, पार्ट वन का वीडियो आप नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दे रहा हूँ, जरूर जाके देखिएगा, बहुत कुछ समझ में आएगा। एक्चुअल में इस टाइप के क्वेश्चन रहते हैं, एग्जामिनर क्वेश्चन मार्क दे देता है और एग्जामिनर के लॉजिक को पकड़ते हुए आपको वहाँ पे आंसर देना पड़ता है। तो 21 नंबर होमवर्क था, अ, पार्ट वन के अंदर मैं होमवर्क भी दिया था आप लोगों को, कुछ घर से करने के लिए, ट्राई करने के लिए बोला था, तो उसका आंसर यहाँ पे मिला लीजिए। 21 नंबर का आंसर होगा बी। 22 नंबर भी था होमवर्क के अंदर, आपको घर में करना था। 22 नंबर का भी आंसर होगा बी। एंड 23 नंबर था जिसका आंसर होगा, अ, 49। 24 नंबर, अ, जो था ये भी दिया गया था, इसका आंसर होगा सी। और 25 नंबर का आंसर होगा आपका, ये भी होमवर्क ही दिया गया था, तो 25 नंबर का आंसर होगा B. By the way I hope कि आप लोग किए होंगे आंसर, आप लोग जरूर मिला लीजिए आपका क्या वहाँ से निकला है। आज हम शुरुआत करेंगे। आप बोलिएगा सर मैं आंसर, देखिए आंसर निकाल के दिखाऊंगा नहीं, आपको ट्राई, अ, करना चाहिए। ऑलरेडी पार्ट वन वीडियो देखिएगा तो ये आराम से, अ, 21, 2, 3, 4 आराम से 5 निकल जाएगा। तो I hope कि आप लोग देखे हैं, और जो भी स्टूडेंट नहीं देखा है, पहली बार हमारे चैनल में विजिट किया है, तो देखिए असम में जो भी ग्रेड 4 एग्जाम होंगे उसके लिए Reasoning तो आएगा ही, 15 मार्क का यहीं से आ जाएगा Reasoning क्वांट को लेकर, लेकिन बहुत कम ही आता है। जितना भी आता है वहाँ पे मार्क उठाना, एक एक मार्क बहुत ज़रूरी है। तो ओवरऑल कटअप की बात करें तो लगभग मतलब एक्सपेक्टेड कटअप देखा जाता है तो 40 के करीब रहेंगे, 40-45 अप्रोक्सीमेटली चलेगा। तो देखिए आगे, उम, आगे बढ़ते हैं हम। यहाँ पे हम 26 नंबर से स्टार्ट करेंगे। 26 नंबर देखिए, ये जितने भी क्वेश्चन है Reasoning के, ये सब प्रीवियस, अ, पेपर में आया हुआ क्वेश्चन है, बहुत सारे एग्जाम में आए हैं। ये आर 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 बी में आया था, एम ए टी में आया था, हाँ, मेट के अंदर, एम बी ए में आया था, एस एस सी के अंदर आया हुआ है, रेलवे के अंदर आया हुआ है, अ, मतलब बहुत सारे डिपार्टमेंट है यहाँ पे, सब मिक्सचर है। देखिए मैं सब मिक्सचर लाया हूँ। देखिए एस एस सी है, एम सी ए है, सी पी ओ है, S S C C P O, S S C C G L, सब कुछ है, होटल मैनेजमेंट, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन हर जगह देखने को मिलेगा। रिसेंटली जो एग्जाम हुआ, एस आई का एग्जाम हुआ था असम में, वहाँ भी इस टाइप के क्वेश्चन आया हुआ था, मैं पहले ही कर रहा हूँ। वहाँ पे अल्फ़ाबेट सीरीज़ के अंदर था, यहाँ पे number series के अंदर है। अल्फ़ाबेट सीरीज़ भी दिखाऊंगा, इसका भी पार्ट वन पार्ट टू वीडियो बना रहा हूँ। पार्ट वन वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है। आपको बुक्स मटेरियल कौन सा पढ़ना है नहीं पढ़ना है एग्जाम में, आप लोग बोलिएगा सर अभी तक स्टडी, अ, सिलेबस तो प्रोवाइड किया नहीं। देखिए ऑफिशियली सिलेबस नहीं दिया गया है, लेकिन सिलेबस के अंदर ये सब इंक्लूड रहेगा ही रहेगा। ये बहुत बेसिक होता है, हर एग्जाम में ये सिलेबस फोकस किया जाता है। आपके पास समय है, समय मत गवाइए और काम शुरू कर दीजिए।
आई होप कि आप लोग मानेंगे बात को। डिस्क्रिप्शन के नीचे टेलीग्राम का ग्रुप भी दे दिया जाएगा, टेलीग्राम चैनल भी दिया जाएगा, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ज़रूरी है। वहाँ पे ये पीडीएफ जो मैं सिखा रहा हूँ, जो भी होमवर्क वगैरह देता हूँ, ये पीडीएफ देता हूँ, वहाँ पे मैं डाल देता हूँ ताकि आप लोग घर में प्रैक्टिस कर सकें। जो भी स्टूडेंट है बुक वगैरह खरीदा नहीं है, कोई चिंता करने की बात नहीं, पीडीएफ आपको मिलते रहेगा टाइम टू टाइम। जब भी वीडियो अपलोड होगा उसका एक दो घंटे बाद ही पीडीएफ दे दिया जाएगा। तो 26 नंबर ट्राई कीजिए, नंबर क्या सीरीज में जा रही है। यहाँ पे देखिएगा ट्वेल्व से थर्टी सिक्स हो गया, नंबर को पकड़िए, लॉजिक एग्जामिनर का पकड़ना पड़ता है, पार्ट वन जरूर देखिएगा। और ट्वेल्व टू थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स से वन जीरो एट, इसके बाद क्या होगा यहाँ पे देखा जाए ट्वेल्व टू थर्टी सिक्स, इसमें देखिए इसमें क्या पैटर्न फॉलो होता है नंबर सिस्टम में। नंबर सिस्टम में या तो प्लस का पैटर्न फॉलो होगा, कुछ नंबर प्लस होंगे, या माइनस का फॉलो होता है, या इंटू होता है, या कभी स्क्वायर होता है, कभी क्यूब होता है, कभी प्लस और माइनस दोनों होता है। ये कुछ पैटर्न है, कॉमन पैटर्न है, यही एग्जामिनर फॉलो करता है। यहाँ पे क्या फॉलो किया है देखेंगे हम। ट्वेल्व से थर्टी सिक्स, यहाँ पे थ्री टाइम हो गया, ट्वेल्व थ्री जा, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है। और एक बात है, देखिए हम जो भी कहते हैं आपकी भलाई के लिए कहते हैं कि एक काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपका ही भलाई होगा। सबसे पहला इंपॉर्टेंट काम है चैनल सब्सक्राइब करें या ना करें, वीडियो अगर देख रहे हैं तो आपको टेबल आना चाहिए। मैं जो भी सिखाऊंगा, आप अगर मुझसे क्वांट करना चाहते हैं, मैथ्स करना चाहते हैं, टेबल कम से कम ट्वेंटी तक टेबल याद कर लीजिए। स्क्वायर की बात करें तो स्क्वायर कम से कम आपको पंद्रह बीस तक स्क्वायर याद होनी चाहिए, बीस तक, है कि नहीं। और क्यूब की बात करें तो ट्वेल्व तक क्यूब याद होनी चाहिए। ये सब मैं लिस्ट दे दूंगा, तो ये करा दूंगा मैं, लेकिन इससे पहले आपको टेबल जरूर याद कर लीजिए। यहाँ पे देखिए, अ, ट्वेंटी, अ, यहाँ पे देखिए फोर थ्री जा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थर्टी थ्री, थ्री जा one zero eight, one zero eight three जा कितना होगा, वन जीरो एट और थ्री, यहाँ पे फोर होगा, लास्ट में फोर देखिए, ऑप्शन तीन है, या तो आंसर ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है। अच्छा ठीक है, आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे 24 लास्ट में आना चाहिए, 24 एक ही नंबर में है डी में, तो यही आंसर राइट हो जाएगा। देखिए मैं एग्जाम में इतना नहीं, अम, निकालूंगा, मुझे इतना समय नहीं रहेगा, एग्जाम में टाइम बचाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पे देखना है three time, three time, three time, इसका थ्री टाइम अगर करूँगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर होता है, तो फोर जीरो है तो ट्वेंटी फोर, लास्ट में ट्वेंटी फोर किसका है, ये है। और अगर करना चाहते हैं तो three, um, three one three, three hundred twenty four answer निकल के आएगा। मतलब आपका एक सौ आठ को तीन से इंटू कर दीजिए, जो आंसर निकलेगा वही आंसर होगा। Option number D is the right answer. Next बढ़ते हैं जल्दी से, फटाक से आप ये निकालिए, ट्वेंटी सेवन नंबर निकालिए, ट्वेंटी सेवन नंबर देखिए यहाँ पे अच्छी पैटर्न फॉलो कर रहा है एग्जामिनर। वन को वन से इंटू किया तो वन हुआ, वन टू को टू से इंटू किया तो टू हुआ, टू को थ्री से इंटू किया सिक्स हुआ, सिक्स को फोर से इंटू किया चौबीस हुआ, चौबीस को फाइव से इंटू करेंगे कितना होगा, पाँचों को बीस के शून्य, लास्ट में जीरो आना चाहिए, या तो ये आंसर होगा, ये आंसर होगा। अच्छा ट्वेंटी फोर को हम अगर पाँच से इंटू करते हैं, जीरो हाथ में दो पाँच दस ग्यारह बारह वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी, ये आंसर। मैंने पहले ही बोला, मैं बस क्या करता हूँ लास्ट का डिजिट देखता हूँ, लास्ट डिजिट देखता हूँ तो लास्ट डिजिट में जीरो था, ये भी आ सकता है, ये भी आ सकता है। उसके बाद एक स्टेप और ले लिया तो आंसर ये निकल के आ गया। आई होप कि आप लोग को समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है हमें एक बार कमेंट करके बताइए।
ठीक है। इसके बाद जो भी रीजनिंग बनेगा, जिस तरह एनोलॉजी की रीजनिंग है, बहुत कुछ ऐसे रीजनिंग है, उसमें बाई लैंग्वेज यूज़ करूँगा मैं, वहाँ पे असामीज भी और हिंदी और इंग्लिश तीनों को मिलाकर आपका क्वेश्चन बनाया जाएगा। मैथ्स हो, रीजनिंग के अंदर भी हो, तो वो मैं gk के अंदर भी हो। लेकिन रीजनिंग के अंदर देखिए कुछ ऐसे number series है, इसमें कोई मायने नहीं रखता लैंग्वेज का, असामीज हो हिंदी हो, तो आपको बस पैटर्न समझ में आना चाहिए, एग्जामिनर की लॉजिक को समझ में आना चाहिए। 28 नंबर कीजिए, मैं जब तक बातें कर रहा हूँ आपसे कुछ, ये आपको करना है तो मैं ऐसे बात नहीं करता हूँ, आपको समय देता हूँ कि आप खुद से ट्राई करें। खुद से जब तक ट्राई नहीं कीजिएगा आप कभी नहीं सीखिएगा। 240, इसके बाद क्या आएगा, ये देखिए, ये पैटर्न को पकड़िए, क्या हो रहा है, है कि नहीं, इधर वाला पैटर्न पकड़िएगा। तो यहाँ पे देखिए, अगर इसको मैं ये, अच्छा डिवाइड का पैटर्न फॉलो कर रहा है, अब बोलेगा सर कैसे डिवाइड का पैटर्न फॉलो कर रहा है। यहाँ पे देखिए, अम, ये टू फाइव जा, ये ये कितना बार जा रहा है, दो का टेबल में फाइव टाइम जा रहा है, दस का टेबल में ये चार टाइम में फोर्टी जा रहा है, चालीस का टेबल में ये तीन टाइम जा रहा है, तो आपकी बार दो टाइम जाएगा, आपकी बार कितना जाएगा, दो टाइम जाएगा, है कि नहीं। तो दो टाइम जाएगा तो वन टू जीरो किससे डिवाइड होगा, दो बार में, हम्म बारह चौबीस, ये होगा, बी नंबर आंसर होगा। देखिए अब कैसे हुआ बी नंबर आंसर। टू का टेबल में दस कितना बार में आता है, पाँच बार में। दस का टेबल में चालीस कितना बार में आता है, चार बार में, समझिएगा, पाँच हुआ, ये पाँच हुआ, चार हुआ। चार का टेबल में एक सौ बीस कितना बार में आता है, तीन बार में। एक सौ बीस का टेबल में यहाँ पे टू फोर्टी होना चाहिए, टू फोर्टी होगा तो ये दो बार में आएगा, याद रखिएगा। टू फोर्टी कितना बार में आता है, दो बार में, तो आंसर टू फोर्टी होगा, याद रखिएगा। पाँच चार तीन दो इस तरह करके पैटर्न फ्लो हो रहा है, पाँच चार तीन दो, ये टू फोर्टी, इसके बाद एक आएगा, एक मतलब टू फोर्टी का टेबल में टू फोर्टी कितना टाइम, एक वन टाइम में। इस तरह का पैटर्न फॉलो हो रहा है। पैटर्न को समझिएगा, ध्यान से समझिए, नहीं समझ में आ रहा है एक, एक बार और। दो का टेबल में टेन फाइव टाइम, दस का टेबल में चार बार में, चालीस का टेबल में तीन बार में, एक सौ बीस का टेबल में ये वाला रखिए दो सौ चालीस, तो कितना बार में आएगा, दो बार में। एक सौ, दो सौ, दो सौ चालीस, एक सौ बीस से कितना बार में डिवाइड होता है, ये दो बार में डिवाइड होता है ना, one twenty, one twenty, two forty, तो ये आंसर निकल के आ जाएगा। देखिए अपना लॉजिक पकड़ना पड़ता है। नेक्स्ट क्या होगा ये समझिए, ट्वेंटी नाइन नंबर को पैटर्न को समझिएगा, बिल्कुल आपको समझना है। देखिए यहाँ पे क्या है, एक पैटर्न फॉलो हो रहा है, पैटर्न को समझिएगा। यहाँ पे एक्चुअल में फ्रैक्शन का पैटर्न फॉलो हो रहा है, तो फ्रैक्शन में नहीं कराता हूँ तो ठीक है, अच्छा छोड़िए, ये फ्रैक्शन वाला पैटर्न फॉलो हो रहा है, इसको छोड़िए, फ्रैक्शन वैसे देगा भी नहीं, इतनी टफ नहीं चाहिए मुझे, मैं इजी वे ही सिखाऊंगा। या फिर फ्रैक्शन फॉलो हो रहा था थर्टीन का, thirteen one by two, thirteen two by three, ऐसे फ्रैक्शन चलेगा। फिर भी ट्राई कीजिएगा फ्रैक्शन का, मैं बोल भी दिया तो फ्रैक्शन समझ में नहीं आएगा आपको, ये, ये समझिएगा। थर्टी नंबर ये इजी है, समझ में आ जाएगा।
यहाँ पे देखिए क्या पैटर्न फॉलो हो रहा है। इसको अगर एट से अगर डिवाइड, ये भी डिवाइड वाला पैटर्न फॉलो कर रहा है, एट से डिवाइड देता हूँ सोलह को, आठ दूना सोलह, दो बार में जाता है। सोलह ये कितना बार में जाता है, तीन बार में जाता है। सिक्सटीन का टेबल में फोर्टी एट थ्री टाइम, आठ का टेबल में सिक्सटीन कितना टाइम है, दो बार में। आठ का टेबल में सिक्सटीन कितना बार में, दो बार में। सिक्सटीन का टेबल में फोर्टी एट कितना है, तीन बार में। इसके बाद चार बार में, इसके बाद चार आना चाहिए, तो चार आना चाहिए तो मैं क्या लूँगा, अच्छा देखिए चार आना चाहिए, चार आना चाहिए तो एक काम करूँगा फोर्टी एट को चार से गुना कर दूंगा, है कि नहीं, फोर्टी एट को चार से गुना करूँगा, अच्छा होगा कि नहीं, आ, एक बार देख लेता हूँ। हम्म, चार बार में तो आठ चौका बत्तीस के दो हाथ में तीन, चार चौका सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, वन नाइन्टी टू है क्या, हाँ है, राइट, निकल के आ गया मेरा। तो वन नाइन्टी टू देखिए आप कैसे हुआ है, समझिएगा यहाँ पे वन नाइन्टी टू क्यों होगा, क्योंकि आठ का टेबल में सिक्सटीन कितना बार में, देखिए कभी-कभी इधर से भी जा सकते हैं, कभी-कभी इधर से भी आ सकते हैं। देखिए मुझे जो इजी लग रहा है मैं वही दिखा रहा हूँ। ये कभी मैं इधर से जाता हूँ, कभी मैं इधर से आता हूँ, सर ऐसा क्यों, आप पहले इधर से सिखाए फिर कभी इधर। देखिए मुझे जो ईजी लग रहा है उसी रास्ता मुझे जाना है, है कि नहीं। ईजी आपको जो बाजार जाने वाला कोई एक रास्ता है तीन किलोमीटर, आप जाइएगा तो तीन किलोमीटर है, और एक रास्ता एक किलोमीटर में बाजार पहुंचा देगा, मंजिल एक ही है। एक रास्ता यहाँ से जा रहा है, ये घूम के यहाँ पे जा रहा है, एक रास्ता यहाँ से जा रहा है, डायरेक्ट जा रहा है, तो आप ये रास्ता जाइए ना, इतना घूम के क्यों जाइएगा, जाना तो यहीं पे है। मतलब आंसर से मतलब है, हम चाहे इधर से लॉजिक को पकड़ें उधर से, लॉजिक आपको पकड़ना है। मैं यहाँ पे देखा आठ का डबल, ये देखिएगा ऐसा है, डिवाइड करके कोई फायदा नहीं। ये देखिए और एक, ये तो डिवाइड भी हो रहा है, डिवाइड का पैटर्न भी फॉलो कर रहा है, लेकिन हम डिवाइड का पैटर्न को नहीं फॉलो करके ऐसे भी दे सकते हैं। आठ का टेबल में सिक्सटीन कितना बार में, दो बार में, एट टू जा, सिक्सटीन थ्री जा, ये फोर जा, फोर्टी एट फोर जा। सोलह का टेबल में फोर्टी एट कितना बार में, तीन बार में। आठ का टेबल में सिक्सटीन कितना बार में, दो बार में। आठ का टेबल में सिक्सटीन दो बार में, सिक्सटीन का टेबल में फोर्टी एट तीन बार में, और फोर्टी एट इसको अब की बार चार बार होगा, यानी फोर टाइम होगा, तो फोर्टी एट को फोर टाइम इंटू कर दूंगा, वन नाइन्टी टू निकल के आ जाएगा, ये आंसर होगा, आंसर सी होगा। समझिएगा, समझिएगा, मैं बार बार समझा रहा हूँ, एक क्यों बार बार समझा रहा हूँ, इसलिए कहता हूँ बहुत ही ध्यान से समझिए। एग्जाम में खुद ट्राई करने की कोशिश कीजिए, थर्टी वन नंबर ट्राई कीजिए, जब तक मैं बकता हूँ, जब तक बोलता हूँ, आपको खुद ट्राई भी करना आना चाहिए। कभी कभी एग्जामिनर मैंने पहले ही बोला मिक्सचर पैटर्न फॉलो करता है, तो थर्टी टू नंबर का हालात ऐसा ही कुछ देखने को मिल रहा है। अगर मैं देखता हूँ यहाँ पे देखिए वन में टू कैसे हो गया, वन में प्लस वन किया, वन में प्लस वन कितना निकल गया टू, मतलब ये निकल के आ गया टू, वन में प्लस वन। अच्छा इसके बाद टू में ये थ्री सिक्स कैसे आया, टू में इंटू थ्री कर दिया तो कितना आया सिक्स। अच्छा पहले वन प्लस किया, उसके बाद फिर थ्री इंटू किया, याद रखिएगा थ्री इंटू किया, फिर यहाँ पे देखिए थ्री इंटू, फिर यहाँ पे देखिए इन दोनों का डिफरेंट, और कलर चेंज करके दिखाता हूँ मैं, इन दोनों का डिफरेंट देखिए। यहाँ पे क्या किया, पहले प्लस किया, कितना वन, तो टू हो गया, उसके बाद इंटू कर दिया थ्री, तो कितना आया सिक्स। आपके पास सिक्स में सेवन कैसे आ गया, सिक्स से सेवन, सिक्स से सेवन फिर से प्लस किया, फिर से एग्जामिनर प्लस किया, यहाँ पे वन प्लस हुआ है, यहाँ पे इंटू थ्री हुआ है, यहाँ पे ये थ्री है, यहाँ पे प्लस वन हुआ है, यहाँ पे इंटू थ्री हुआ है। मतलब हमको समझ में आया plus one into three, plus one into three. यहाँ भी देखिए समझिएगा, plus one into three, plus one into three, यहाँ पे प्लस वन, इक्कीस में बाईस हो गया, प्लस वन इंटू थ्री, यहाँ पे प्लस वन सिक्सटी सिक्स में, अब इंटू थ्री मतलब थ्री इंटू कर दीजिए, सत्रह चौदह सत्तर इक्कीस के एक, लास्ट में एक कौन सा है, लास्ट में एक कौन सा है, एक, अच्छा दो डिजिट, दो नंबर है, देखिए दिखाना चाहता हूँ, मुझे समझ में आ गया, आंसर मिल गया है कि लास्ट में एक होना चाहिए, या तो ये होगा या ये होगा, आंसर इन दोनों में छिपा है, तो और बढ़ जाएंगे हम, इंटू थ्री तो इक्कीस के एक, हाथ में दो, चौदह अठारह उन्नीस बीस, बीस, दो सौ एक कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। एक तो समझ में आ गया, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस मैंने ले लिया कि इन दोनों में आंसर है, और मुझे थोड़ा स्टेप और आगे बढ़ा तो हंड्रेड परसेंट आंसर निकल गया कि आंसर सी आंसर ही होगा, ऑप्शन नंबर सी। देखिए कभी कभी मैंने पहले बोला मिक्सचर भी पूछता है, यहाँ पे प्लस हुआ इंटू हुआ, प्लस हुआ इंटू हुआ, प्लस इंटू प्लस इंटू, यहाँ पे इंटू होगा, ऐसा पैटर्न फ्लो कर रहा है, कभी कभी प्लस, कभी कभी इंटू, कभी कभी क्यूब, कभी स्क्वायर, उसका मर्जी है, जो लॉजिक यूज़ करता है आपको बस पकड़ना पड़ता है। थोड़ा समय लीजिए, बनाइए, थर्टी टू नंबर ट्राई कीजिए, आपको ट्राई करना है। Forty eight twenty four, thirty two number देखिएगा, फोर्टी एट ट्वेंटी फोर क्या किया है, आ, अच्छा फोर्टी एट से ट्वेंटी फोर इसका आधा हो रहा है, अच्छा मतलब इसको डिवाइड टू, डिवाइड टू करूँगा तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर। इसके बाद ट्वेंटी फोर को अगर मैं तीन चार तीन, कितना से इंटू करूँगा, चार से, अच्छा फोर से, फोर से इंटू, अब समझ में आ रहा है, पहले डिवाइड किया दो से, फिर इंटू कर दिया फोर से, फिर डिवाइड किया दो से, दो से डिवाइड किया है क्या, अच्छा नहीं नहीं दो से डिवाइड नहीं किया, अब की बार हाँ, दो से ही तो डिवाइड होना चाहिए, फोर्टी एट फोर्टी एट सोलह, हाँ राइट, फिर डिवाइड किया दो से, फिर इंटू किया चार से। अच्छा समझ में आ गया मुझे पैटर्न। देखिए मुझे भी थोड़ा समय लगेगा ही, क्योंकि कुछ कुछ नया क्वेश्चन मिल जाता है जो करना पड़ता है मुझे भी। तो देखिएगा, समझिएगा बात को। अब की बार इसको क्या किया, दो से भाग दिया, दो से डिवाइड, तो चौबीस आ गया।
इसको क्या किया, इंटू थ्री कर दिया तो नाइन्टी सिक्स आया। फिर नाइन्टी सिक्स को दो से भाग दिया, नाइन्टी सिक्स को दो से भाग दिया, फोर्टी एट आया। इसको कर दिया इंटू थ्री, आगे आइए, फिर इसको दो से भाग दीजिए, हाँ दो से भाग दीजिए, मतलब divide into three, divide into three, divide, आपकी बार डिवाइड होगा। अच्छा, तो दो से कोई नंबर को भाग देना, दो नौ अट्ठारह, दो छक्के बारह, नाइन्टी सिक्स। देखिए ये मेरा घरवा लैंग्वेज में डायरेक्ट जिस तरह याद किया था स्कूल में टेबल, मुझे उस तरह याद है, याद है इसलिए जल्दी हो जा रहा है। नाइन्टी सिक्स आंसर निकल के आ जाएगा। तो थर्टी थ्री नंबर आपको पकड़ना है, ऑप्शन दिए हुए हैं, जल्दी से जल्दी से बनाइए, या तो वीडियो को पोस्ट कर दीजिए, फिर भी आप बनाइए। अच्छा यहाँ पे देखिए तो ये भी फ्रैक्शन ही लग रहा है, क्योंकि अगर मैं वन को टू से इंटू करता हूँ, वन को टू से इंटू करता टू, फिर टू के बाद थ्री, अच्छा प्लस वन, फिर टू से इंटू ना, ये तो पैटर्न नहीं जा रहा है। यहाँ पे समझिएगा, मुझे भी थोड़ी कंफ्यूज हो रही है कि अगर मैं आ, दो से इंटू किया, वन इंटू टू, तो आया मेरा टू, टू आया। वन को टू से इंटू किया टू आया, टू में वन प्लस किया तो थ्री आया, थ्री से इंटू किया दो तो सिक्स आया, सिक्स में वन प्लस करने से नहीं, अच्छा ये पैटर्न फॉलो नहीं हो रहा है, ये पैटर्न फॉलो ही नहीं किया। एक ट्राई और किया जाए, ट्राई क्या किया जाए। आ, अच्छा ये फ्रैक्शन डील हो रहा है। यहाँ पे देखिए वन को टू से इंटू कीजिए तो टू आया, आया ना, अब बोलेगा हाँ सर आ गया। वन को टू से इंटू कीजिए, टू वन जे टू, टू आया। इसके बाद टू को थ्री बाई टू से इंटू कीजिए, ये टू ये टू कैंसिल, बचा क्या थ्री, तो यहाँ पे थ्री आया, थ्री आया, अच्छा थ्री आ गया। इसके बाद फिर टू से इंटू कीजिए इसको, फिर थ्री को टू से इंटू कीजिए तो सिक्स आया, सिक्स को फिर थ्री बाई टू से इंटू कीजिए, थ्री जा कैंसिल, थ्री थ्री जा नाइन। ये पैटर्न फॉलो हो रहा है, समझे। एक बार टू से इंटू हो रहा है, फिर एक बार थ्री बाई टू से, फिर टू से, फिर थ्री बाई टू से, समझ में आ रहा है। यहाँ पे फिर थ्री बाई टू से, इस तरह का पैटर्न जा रहा है। इसको बनाइएगा। जैसे फ्रैक्शन वाला है ना, तो फ्रैक्शन वाला डील करने की इतना ज़रूरत है नहीं, इतना मॉडरेट लेवल ही, ये एक्चुअल में हार्ड लेवल नहीं है, मॉडरेट लेवल क्वेश्चन है, तो छोड़िए इसको। थर्टी फोर नंबर ट्राई कीजिए, थर्टी फोर नंबर ट्राई कीजिए। थर्टी फोर नंबर में क्या आ रहा है, पंद्रह किससे गुना करने पर इलेवन फिफ्टीन फिफ्टीन थर्टीन, अच्छा ये सब तो पंद्रह से डिवाइड हो रहा है। ये देखिए तो थोड़ी सी डिवाइड करके देखते हैं। ये अगर फिफ्टीन से डिवाइड देता हूँ कितना जाता है, फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन और फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, ग्यारह निकल के आया। ये भी फिफ्टीन से डिवाइड हो रहा है, देखिए फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन फोर्टी फाइव, पच्चीस पंद्रह फिफ्टीन थ्री जा, अच्छा ये भी फिफ्टीन से डिवाइड हो रहा है, ये भी फिफ्टीन से, फिफ्टीन याद रखिए थोड़ा, फिफ्टीन ये भी हो रहा है ना, तो फिफ्टीन पंद्रह तीस हो जा रहा है, तो फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन, तो पंद्रह चला गया, बचा कितना सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे फिफ्टीन वन जा फिफ्टीन गया, बचा पंद्रह चला गया तो बचा दस, दस पाँच एक सौ पाँच, वन जीरो फाइव, पंद्रह साते, पंद्रह साते एक सौ पाँच, ये भी फिफ्टीन से जाएगा, पंद्रह एकम पंद्रह, हम्म, पंद्रह नौ एक सौ पैंतालीस, पंद्रह नौ पंद्रह गया तो वन, पंद्रह गया एक सौ पैंतीस, पंद्रह नौ एक सौ पैंतीस, पंद्रह नौ, अच्छा ऐसा जा रहा है। देखिए ग्यारह आया तेरह आया, कितना का गैप हुआ, ग्यारह बारह तेरह, दो का गैप। इसके बाद अच्छा ओड नंबर ले रहा है, ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, आपके पास क्या होना चाहिए था, उन्नीस बीस इक्कीस, कितना का गैप हुआ यहाँ पे, दो का गैप, हम्म, यहाँ पे सत्रह चार का गैप, यहाँ पे सत्रह अठारह उन्नीस दो का गैप, अच्छा यहाँ पे चार का गैप होना चाहिए, इस पैटर्न जा रहा है, दो का गैप चार का गैप, दो का गैप चार का गैप, चार का गैप होने से तेईस यानी ट्वेंटी थ्री आना चाहिए, ट्वेंटी थ्री है कि नहीं, तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री आना चाहिए, तो ट्वेंटी थ्री आना चाहिए तेईस। तो एक काम कीजिए, फिफ्टीन को तेईस, इसके बाद फिर दो का गैप, ये पैटर्न थोड़ा सा मुश्किल आ रहा है, समझिएगा। हाँ मैं फिर से समझा रहा हूँ जरा से। ये आया ग्यारह का गैप, पंद्रह से डिवाइड कर करके समझिएगा, इसके बाद तेरह का गैप, तेरह आया, इसके बाद आया मेरा सत्रह, इसके बाद उन्नीस, इसके बाद आएगा तेईस, ये तेईस होगा यहाँ पे। हाँ तो ग्यारह बारह तेरह दो, तेरह चार, सत्रह दो, उन्नीस चार दो, आपकी बार दो आएगा, दो का गैप, दो का गैप तेईस, तो चौबीस पच्चीस, पच्चीस तो होगा ही नहीं, अच्छा एक, एक बात याद रखिएगा, ये ओड नंबर फोकस कर रहा है इसलिए नहीं मिला था। ग्यारह ओड नंबर है, किसी से डिवाइड नहीं होगा, तेरह किसी से नहीं होगा, सत्रह किसी से, उन्नीस तेईस किसी से नहीं होगा, चौबीस नहीं ले सकता डिवाइड हो जाएगा, पच्चीस भी नहीं ले सकता, पाँच का टेबल से डिवाइड हो जाएगा, छब्बीस डिवाइड होगा, सत्ताईस डिवाइड हो जाएगा नाइन के टेबल से, अट्ठाईस भी डिवाइड हो जाएगा, उनतीस ले सकता हूँ, ट्वेंटी नाइन। अब समझे ओड नंबर ले रहा है जो अभाज्य संख्या बोली, मतलब भाज्य न हो ऐसा, तो ट्वेंटी नाइन यानी फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी नाइन, नौ पच्चीस पैंतालीस, पैंतालीस के पाँच, ये आंसर निकल के आएगा पैंतालीस और इतना चार सौ लगभग चार सौ फोर हंड्रेड थर्टी फाइव, हाँ ठीक है, यही आंसर निकल के आएगा। देखिए ये थोड़ा सा टफ था, अगर मैं एग्ज़ाम, एग्ज़ाम में अगर मैं एग्ज़ाम दिया रहता और एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन मेरा आया होता तो मैं इसको छोड़ देता, क्योंकि मैं टाइम वेस्ट नहीं करता, बहुत टाइम ले लिया ये, ठीक है, तो इसको छोड़ देना ही बेहतर होता। कुछ कुछ छोड़ना भी आना चाहिए, छोड़ना सीखना चाहिए। यहाँ पे देखिए ये पैटर्न यहाँ पे समझ में आ रहा है ये क्या फॉलो कर रहा है। थर्टी फोर नंबर कहाँ चला गया यार, थर्टी फोर तो हो ही गया, थर्टी फाइव नंबर, अरे रुक यार, एसएससी में आया हुआ है दो हज़ार तीन का क्वेश्चन है। एक्चुअल में ये सब जो एग्जाम में आया है वही क्वेश्चन सिखा रहा हूँ मैं। नाइन थ्री जाए, ये इंटू थ्री किया है, याद कीजिएगा, इंटू थ्री, हम्म, सत्ताईस इंटू थ्री, इसके बाद सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस तीस इकतीस, मतलब प्लस फोर, याद रखिएगा, प्लस फोर इंटू थ्री, यहाँ पे प्लस फोर। ये बोर्ड रहने से बहुत अच्छा समझ में आता है। Into three plus four, into three plus four, इसके बाद इंटू फाइव, इंटू फाइव, क्योंकि five into five plus six plus six, देखिए दो करके बढ़ रहा है, तीन है तो पाँच हो गया, चार तो दो, दो करके बढ़ रहा है, बढ़ रहा है। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे फोकस किया है, इंटू फाइव हो गया तो, तो कितना हुआ, into three five, five six seven होना चाहिए तो, तो यहाँ पे इंटू सेवन, कलर चेंज फिर से, यहाँ पे इंटू सेवन, इंटू सेवन हुआ है ये, इंटू सेवन, अब की बार इंटू सेवन है तो प्लस एट होना चाहिए, प्लस एट, ये प्लस एट करने से आंसर आ जाएगा। बोलेगा कैसे, पहले इंटू थ्री किया, हाँ इंटू फाइव किया, दो का गैप, पाँच से फिर, अ, सात किया, दो का गैप, ठीक है। यहाँ पे देखिए चार से छः गया, दो का गैप, छः से आठ जाएगा, आठ होगा, एट प्लस कर दीजिए, तो हटाता हूँ मैं, यहाँ पे बस एट प्लस करना है, एट प्लस। अब समझ में नहीं आ रहा, वीडियो को पुश करके खुद बनाइए तो समझ में आएगा। सात चौदह पंद्रह के पाँच, हाथ में लास्ट में पाँच आना चाहिए, ये वाला आंसर है। देखिए वन वन थ्री फाइव, मैं एक ही डिजिट निकाल के भी आंसर निकाल सकता हूँ क्योंकि सबका डिजिट अलग अलग है यहाँ पे, और मेरा पाँच आया है तो मेरा यही आंसर होगा, पूरा निकालने की ज़रूरत है नहीं, प्लस कर दीजिए आप एट अगर पूरा प्लस करते हैं फिर भी यही आंसर निकल के आएगा। आई होप कि आप लोग को समझ में आ रहा है। अच्छा, ये जितना नंबर हुआ मैंने कितना सिखाया कि थर्टी, अम, थर्टी फाइव नंबर हो गया, इतना मेरा ये था। इसके बाद फिर से होमवर्क देता हूँ, चार क्वेश्चन होमवर्क रहेंगे, ये घर में ट्राई करना है और कमेंट में आंसर देना है। एक दो तीन चार, ये चारों खुद से ट्राई करना है। मेरा यही एम रहेगा कि आप लोग को सिखाऊंगा और आप क्या सीखे है कि नहीं, ये खुद से ट्राई करना है, उसका क्वेश्चन दे देता हूँ मैं ट्राई करने के लिए। और पीडीएफ भी चाहिए, इसको घर में बार बार ट्राई भी करना है, घर में खुद से बनाना है, तो इसका पीडीएफ में टेलीग्राम जो चैनल है उसके अंदर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। और वीडियो अभी तक देखिए स्टडी मटेरियल का वीडियो बना चुका हूँ, number series के वीडियो तो बनाई है एक पार्ट, ये पार्ट टू रहेगा। उसके बाद आपका जो अल्फ़ाबेट सीरीज़ है उसके ऊपर दो वीडियो बनाया गया है, तो वो भी लगभग छः सात वीडियो बना चुका हूँ। तो सब डिस्क्रिप्शन में gk का एक वीडियो चला है, gk का एक इंपॉर्टेंट वीडियो बनाया हूँ, सामिस लैंग्वेज से है वो, तो डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दे रहा हूँ। आपको कोई लैंग्वेज में अगर प्रॉब्लम हो रही है, समझ में नहीं आ रहा है, तो हमें कमेंट करें, आसामिस में ही हम वीडियो बनाएंगे। थोड़ी सी मुझे और मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी क्योंकि इन क्वेश्चनों को आसामिस में लिख कर मतलब ये करके लाना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, ये सब मुझे करना पड़ेगा। मुझे पीपीटी बनाने में समय लग जाएगा, वो भी करूँगा, अभी समय कम है लेकिन स्टार्ट कर चुका हूँ मैं, तो कुछ दो तीन दिन टाइम दीजिए। अगर फिर भी कमेंट कीजिए आपको हिंदी में समझ में आता है कि नहीं।